श्री शिवाय नमस्तभ्याम, हर हर महादेव। दोस्तों देखिए, महीने के अंत में कर्जा लेना पड़ता है, पैसा टिकता नहीं है, तो बस थोड़े से धनिए का अचूक उपाय है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको पूज्य गुरु जी की कथा से सुनकर बहुत ही अचूक उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि धनिए के अचूक उपाय हैं। दोस्तों धनिए के ये अचूक उपाय आपके घर में धन की वर्षा करेंगे, साथ ही मां लक्ष्मी को आने पर मजबूर कर देंगे। इन उपायों को करने के बाद में व्यक्ति के घर में मां लक्ष्मी कृपा बनी रहती है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए इन उपायों के बारे में। दोस्तों देखिए, धनिया न सिर्फ आपके खाने का स्वाद बढ़ाता है, बल्कि इसके उपाय आपकी किस्मत को भी चमका सकते हैं। धनिया का प्रयोग कई चीज़ों के लिए भी किया जाता है, लेकिन टोटकों में इसके प्रयोग काफ़ी कारगर सिद्ध होते हैं। पूज्य गुरु जी के मुताबिक इनके टोटके करने से घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है, साथ ही आर्थिक स्थिति भी मजबूत होती है। इसके अलावा इनके टोटकों से नकारात्मक शक्तियां और दरिद्रता से मुक्ति मिलती है। तो चलिए जानते हैं धनिए के टोटके किस प्रकार से किए जाते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारी एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव श्री शिवाय नमोस्तभ्यम जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए। दोस्तों देखिए, अगर कोई कार्य नहीं बन रहा है या किसी के पास पैसा अटका हुआ है, तो ऐसे में किसी शुक्रवार के दिन किसी कागज़ पर पैसे लेने वाले का नाम लिखें और उसी कागज़ में थोड़ा सा सूखा धनिया डालकर पुड़िया बना लें। फिर इसे चुपचाप बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें। इस टोटके से अटका हुआ धन मिल जाएगा, साथ ही धन प्राप्ति का भी योग बनेगा। तंत्र शास्त्र के अनुसार किसी भी माह की शुक्ल पक्ष की मंगलवार या फिर गुरुवार को मिट्टी के बर्तन में थोड़ा सा सूखा धनिया, ग्यारह रुपये और थोड़ा सा पानी मिलाकर मिक्स कर दें। इसके बाद उस बर्तन को घर के उत्तर दिशा में रख दें। जब धनिया पूरी तरह से निकल आए तो उसमें से एक सिक्का लें और उसको धन वाले स्थान जैसे अलमारी या तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आपको धन लाभ होगा, घर में कभी धन धान्य की कमी नहीं होगी। मानता कहती है कि अगर आपका पैसा कहीं अटका हुआ है और लाख कोशिश करने के बाद भी नहीं मिल रहा है, तो आप शुक्रवार के दिन एक कागज़ पर पैसे लेने वाले का नाम लिखें और उसमें थोड़ा सा साबुत सूखा धनिया रख कर उसकी पुड़िया बना लें। फिर इस पुड़िया को आप किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे रख आएँ और जो भी व्यक्ति आपका पैसा आपको लौटा नहीं रहा है उस व्यक्ति का नाम बोल दें, फिर अपने घर चले आएँ। दोस्तों इस उपाय को करने से न सिर्फ आपका अटका हुआ पैसा मिल जाएगा, बल्कि आपके धन मार्ग के भी रास्ते खुल जाएंगे। शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की मूर्ति के सामने किसी लाल कपड़े में एक मुट्ठी धनिया डालकर उसमें एक चांदी का सिक्का डाल दें। इसके बाद मां लक्ष्मी की पूजा के साथ साथ उस पोटली की भी पूजा करें। फिर इस पोटली को धन स्थान या तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा से आशीर्वाद मिलता है, साथ ही घर में सदस्यों की आर्थिक उन्नति भी होती है। अगर देखिए बहुत कोशिश करने के बाद भी पैसा नहीं बचता है या आर्थिक स्थिति ठीक नहीं रहती है तो ऐसे में धनिए का टोटका लाभकारी साबित हो सकता है। प्रत्येक बुधवार को हरा धनिया गाय को खिलाएं। धनिए के इस टोटके से आर्थिक स्थिति अच्छी रहती है, साथ ही फिजूली खर्चे पर भी नियंत्रित रहता है और पैसा टिकता है। अगर कोई व्यक्ति आपके घर से चला गया है और लाख खोजने पर भी नहीं मिल रहा है तो लाल कपड़े में थोड़ा सा सूखा धनिया बांधकर मंदिर जाकर हनुमान जी के चरणों में रख दें। इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें और अपनी समस्या से भगवान को अवगत कराएं और प्रार्थना करें। बजरंगबली आपकी प्रार्थना जरूर सुनेंगे। तो दोस्तों अगर आपको पूज्य गुरुजी द्वारा बताए गए धनिए के ये अचूक उपाय अच्छे लगे हों तो आप इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव या श्री शिवाय नमोस्तभ्यम जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए।